Hello friends, welcome to Invest Expert. और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं nifty और bank nifty के लेवल्स कि 2nd March के एक्सपायरी के लिए क्या हो सकता है, मार्केट में कहाँ पे एक्सपायरी हो सकती है, एग्जैक्ट हमें कहाँ पे एंट्री मिल सकता है ताकि हम बहुत बढ़िया प्रॉफिट बना पाएँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सब कुछ वन बाय वन करके डिस्कस करने वाले हैं, जहाँ पे एग्जैक्ट आपको पता चलने वाला है कि कौन सी एंट्री कहाँ पर आपको बनानी है ताकि बहुत बढ़िया प्रॉफिट बुक कर पाएँ। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल में पहली बार हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन बटन तो बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो टाइमली अपडेट होता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले मैंने nifty 50 का चार्ट 1 आवर की कैंडल में ओपन करके रखा हुआ है। उससे पहले देख लेते हैं पिछले वाले वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया था। तो पिछले वाले वीडियो में जैसा कि हमने बात किया था कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बना हुआ है और ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए nifty चल रहा है। तो अगर ट्रेंड लाइन को यहाँ पे nifty ब्रेक डाउन कर देता है, इस लेवल के बिलो में ट्रेड करता है, तो एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है, जो कि यहाँ पे 17,400 का लेवल हमारे लिए एक सपोर्ट जोन का काम कर रहा था, जिस लेवल से बार बार nifty जो है रिएक्ट करके ऊपर जा रहा था। सेम यहाँ पे 17,400 का लेवल जो हमने एक्सपेक्ट किया था वो हमें आसानी से देखने को मिले, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे इस लेवल के बिलो में देखा जाए तो 17,800 के आसपास से ये 17,400 मतलब 400 पॉइंट का एक वीक में हमें प्रॉफिट देखने को मिला है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि अगले वीक में मार्केट कहाँ पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखोगे तो मार्केट में जैसे 1 आवर की कैंडल में क्या हुआ था, एक बार 17,400 के लेवल से बाउंस बैक हुआ, वापस से सेम इसी लेवल पे मार्केट रिटेस्ट करने आया और वापस से एक तेजी देखने को मिली। अभी मार्केट फिर से उसी जगह पे आ चुका है, तो कहीं ना कहीं मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर है। जैसे ही ऊपर जा रहा है मार्केट वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पा रहा है और वापस से एक निचले स्तर पर गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो लेवल है ये हमारा 17,400 का लेवल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे निभाने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जो दो बार मार्केट ने 17,400 के लेवल टच किए थे, अगर इसके बिलो में ट्रेड करने लगता है 17,400 के बिलो में, तो यहाँ पे एक बड़ी सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकती है। और ये सेलिंग प्रेशर हमें कहीं ना कहीं मार्केट में 17,000 का लेवल जो एक साइकोलॉजिकल लेवल है यहाँ तक भी मार्केट हमें दिखा सकता है। तो अगर हम यहाँ पे 17,400 के बिलो में एंट्री बनाते हैं कि मार्केट में गिरावट देखने को मिलेगी इस लेवल तक, तो हमारा टारगेट यहाँ पे 400 पॉइंट रहने वाला है इस वीक के लिए। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हम करीबन 17,600 के आसपास रख सकते हैं कि अगर मार्केट में किसी प्रकार से रिवर्सल होता है तो 17,600 का यहाँ पे हम स्टॉप लॉस लेकर एग्जिट कर जाएंगे। तो यहाँ पे एक छोटे टाइम फ्रेम पे अगर और मैं कर दूँ इसी को, तो यहाँ पे आप देखोगे 1 आवर की कैंडल में यहाँ पे जो कि 17,400 का लेवल था, एक पूरी तरह से सपोर्ट जोन बना हुआ था, यहाँ भी यहाँ भी सेम इसी के पास में है।
अब इसके बिलो में जब ट्रेड करना स्टार्ट कर देगा तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लेवल्स हैं जो मार्केट रुक सकता है। तो कहीं ना कहीं देखिए सत्रह हज़ार का लेवल ये है जो कि यहाँ पे कुछ रुकने की कोशिश करेगा, जो हमारा पहला टारगेट सत्रह हज़ार के आसपास रहने वाला है। अब ये सत्रह हज़ार के लेवल पे अगर सस्टेन करता है तो सत्रह हज़ार के लेवल देखिए अट्ठारह हज़ार के लेवल जैसे हैं, जो कि कुछ इस प्रकार से जो है रेंज बाउंड होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो कहीं ना कहीं हम उम्मीद कर सकते हैं कि सत्रह हज़ार का लेवल इस वीक के लिए हमारा एक तरह से सपोर्ट जोन का काम करने वाला है। अगर ये सत्रह हज़ार का लेवल भी ब्रेकडाउन हो जाता है किसी कारणवश, जैसा कि GLOBAL MARKET में देखा जाए तो अभी निगेटिव सेंटीमेंट है और जिसकी वजह से GLOBAL MARKET में एक फॉल देखने को मिल रहा है, तो उसका इम्पैक्ट अगर इंडियन मार्केट में भी होता है तो कहीं ना कहीं हमें प्रीवियस वाले जो लेवल थे जो कि सोलह हज़ार सात सौ पचास के आसपास का था, ये लेवल तक भी हम देख सकते हैं। फिलहाल अभी हम सत्रह हज़ार का लेवल रखते हैं जो कि हमारा एक पहला सपोर्ट जो होने वाला है और यहाँ पे आते ही हम प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर देंगे और एंट्री बनाएंगे हम सत्रह हज़ार चार सौ के बिलो में। तो ये तो हो गए हमारे एक तरह से देखा जाए तो सेलिंग प्रेशर के लिए कि अगर यहाँ पे सेल होना स्टार्ट होता है तब के केस में। लेकिन मार्केट में यहाँ पे किसी कारणवश तेज़ी आ जाती है, सेलिंग प्रेशर ना होके तेज़ी आती है, तो वो कौन से लेवल होंगे जहाँ पे हम एंट्री बनाएंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले सत्रह हज़ार छः सौ का लेवल जो कि यहाँ पे है इसका वेट करना होगा। अगर मार्केट में किसी प्रकार से तेज़ी आती है और सत्रह हज़ार छः सौ के लेवल के ऊपर मार्केट सस्टेन हो जाता है इस लेवल के ऊपर, तो ही हम यहाँ पे एंट्री बनाने वाले हैं और जब तक इस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं होगा हम एंट्री नहीं बनाएंगे। इस लेवल के ऊपर सस्टेन होता है तो जो पिछला वाला था सत्रह हज़ार चार सौ का सपोर्ट जोन, हम इसका ही एसएल रखेंगे और यहाँ पे टारगेट करीबन अट्ठारह हज़ार के आसपास तक लेकर जाएंगे। तो इस प्रकार से हमारे बाइंग और सेलिंग जोन होने वाले हैं जहां पे हम एंट्री बना सकते हैं और प्रॉफिट बुक करके चल सकते हैं, जहां पे हमारा स्टॉप लॉस भी पूरी तरह से डिसाइड है कि लॉस होगा तो कुछ इस प्रकार से होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये इस प्रकार से मेरे nifty के लेवल्स रहने वाले हैं जहां पे मैं खुद का ट्रेड परफॉर्म करूंगा इस वीक के लिए। तो सत्रह हज़ार चार सौ का लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे रहने वाला है, जिसके बिलो में जाते ही हम सेलिंग पोजीशन बनाएंगे और जब तक सत्रह चार सौ से लेके छः सौ के बीच में रहेगा तब तक यहाँ पे थोड़ा सा ट्रेड लेने से बाइंग और सेलिंग के लिए अवॉइड करेंगे। अब दूसरा देख लेते हैं bank nifty। bank nifty में क्या हो सकता है, तो यहाँ पे भी मैंने पिछला वाला चार्ट ही रखा हुआ है जहाँ पे कुछ चेंज नहीं किया हुआ है। इस पे हमने क्या बात किया था पिछले वाले वीडियो पे कि bank nifty जो है ऊपर से फॉल होता हुआ आ रहा है और यहाँ पे जो है हैमर कैंडल बना था। इस हैमर कैंडल के बाद यहाँ पे मार्केट में तेज़ी देखने को मिली थी। अब यहाँ पे हैमर कैंडल के बिलो में अगर bank nifty ट्रेड करने लगता है तो यहाँ पे हम सेल के लिए जा सकते हैं, जहाँ पे हम bank nifty को सेलिंग करेंगे। और यहाँ पे देखा जाए तो करीबन इस पॉइंट से जो कि चालीस हज़ार चार सौ के आसपास bank nifty गैप डाउन हुआ था, उसके बाद यहाँ पे उनतालीस हज़ार के पाँच सौ के आसपास हमें ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया, जो कि करीबन नौ सौ पॉइंट यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला है bank nifty के अंदर। अब कहीं ना कहीं मार्केट में देखा जाए तो bank nifty अपने एक सपोर्ट जोन पे है, क्योंकि यहाँ पे एक बार रिवर्स हुआ था, अगेन उसी पे आया रिटेस्ट होके फिर वापस से रिवर्स हुआ था और तीसरी बार आ चुका है। अब मार्केट का जो सेंटीमेंट है GLOBAL MARKET, वो पूरी तरह से निगेटिव है। तो यहाँ पे निगेटिव, तो सबसे पहले हम निगेटिव के लिए बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो पिछला वाला लेवल है, ये लेवल हमारा 39,500 के आसपास का लो लगा हुआ था, जो कि विक बनी हुई थी। अगर इस लेवल के बिलो में, जो कि 39,500 का लेवल है, इसके बिलो में bank nifty सस्टेन करता है और ट्रेड करने लगता है, तो यहाँ पे एटलीस्ट हम 1000 पॉइंट का फिर से टारगेट रखकर यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, जो कि 39,500 के बिलो में ही ट्रेड होगा। और जब तक इसके ऊपर रहेगा तब तक हम यहाँ पे ट्रेड नहीं करने वाले हैं, इसके नीचे में जाने देना है, सस्टेन करने देना है, उसके बाद ही एंट्री बनाएंगे। ऐसा करते हैं तो करीबन हमारा 40,000 का यहाँ पे स्टॉप लॉस रहना चाहिए, जो कि करीबन 500 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और टारगेट हमारे यहाँ पे डबल होने वाले हैं। वो टारगेट हमारा करीबन यहाँ पे देखा जाए तो 38,500 के आसपास रहेगा। तो एक बार इसे भी हम एक छोटे टाइम फ्रेम पे कर लेते हैं, टाइम फ्रेम सेम कैंडल छोटा कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जैसा हम बात कर रहे हैं, ये लेवल्स हमारे होने वाले हैं 39,500 के बिलो में। और यहाँ पे जो है पिछला लो लगा हुआ था, जहाँ से बाउंस बैक हुआ था, यही हमारे पहले टारगेट रहने वाले हैं। तो यहाँ पे जैसा कि हम लोग 38,500 के आसपास सोच रहे हैं, यही लेवल रहेगा। और इसके बिलो में अगर वापस से जाने लगता है, मतलब इस लेवल पे थोड़ा सस्टेन करके फिर यहाँ से सेलिंग प्रेशर देखने को मिलती है, तो ये पुराना वाला जो है सबसे फर्स्ट में जहाँ से बाउंस बैक हुआ था, ये लेवल हमें देखने को मिलेंगे, जो कि हमारे 37,600 के आसपास हैं। तो 1800-1600 पॉइंट टारगेट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस बात को ध्यान रख के अगर आप ट्रेड करते हैं, जहां पे स्टॉप लॉस हमारा 500 पॉइंट है, तो हमारे लिए बहुत ही परफेक्ट रहने वाला है। लेकिन मार्केट में किसी कारण यहाँ पे तेज़ी देखने को मिलती है तो वहाँ पे हम कैसी पोजीशन बनाएंगे, कहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट होना चाहिए, तो उसके लिए देखिए सबसे पहले bank nifty को ऊपर जाने देना है। और ऊपर जाने के बाद यहाँ पे जब तक 40,300 का लेवल क्रॉस नहीं करता है तब तक bank nifty के अंदर हम बाइंग की पोजीशन नहीं बनाएंगे। अगर यहाँ पे 40,300 का लेवल क्रॉस कर जाता है, सस्टेन करता है, तब जाके हम यहाँ पे करीबन 41,200 का पहला टारगेट रखने वाले हैं, जो कि 800 पॉइंट का रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे अगर फिर से मार्केट जो है थोड़ा सा कॉन्सोलिडेट करके ऊपर निकलता है, तब जाके हम यहाँ पे करीबन 42,000 के टारगेट रखने वाले हैं। तो यहाँ पे भी हमारा टारगेट करीबन 1500-1600 पॉइंट का रहने वाला है, इस बात को ध्यान रखिएगा। जहाँ पे स्टॉप लॉस हम सेम यहाँ पे 500 पॉइंट का लेने वाले हैं, तो 500 पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस लेते हैं तो करीबन हमारा यहाँ पे 39,800 के आसपास आएगा। तो यहाँ पे बॉटम एक्चुअल में हमारा स्टॉप लॉस है, लेकिन स्टॉप लॉस बड़ा हो रहा है तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें मैनेज करना पड़ेगा, या तो उसके अकॉर्डिंग क्वांटिटी लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। फ्रेंड्स I hope ये वीडियो देखने के बाद एग्जैक्टली आपको समझ में आ गया होगा कि वो कौन सा पॉइंट है जहाँ पे हम एंट्री कर सकते हैं और प्रॉफिट भी बुक करके चल सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.